हर्दोई के सुर्साधाना इलाके में शराब की नशे में एक युवक इतना हैवान बन गया कि उसने 8 साल की बच्ची को चौमीन खेलाने के भाने ले जाकर उसके साथ हैवानियत की घटना को अंजाम दिया और कहीं राज खुलना जाए इसलिए रात में ही उसका गला दबा कर उसे मोद की नीन सुला दिया जीहां घटना ही बड़ी ही शरम सार कर देने वाली है जिसमें बच्ची के शव को मंदिर के पास फैंक कर युवक फरार हो गया वहीं पुलिस के सामने ब्लाइंड मर्डर के खुलासे की चुनोती थी लेकिन पुलिस ने 24 घंटे में ही इसका खुलासा करते हुए एक युवक को गिरफतार कर जेल भेज दिया है जानकारी अनुसार बच्ची के साथ हेवानियत के बाद हत्या की है वारदात सुर्सा थाना इलाके के एक गाउं की है सुर्सा थाना इलाके में एक दिन पहले एक बरात में शामिल होने गई आट साल की बच्ची का शव सुभा मंदिर के पास जाडियों में मिला था जिया श्रम मिलने की सूशना पर परिजन भी मोके पर पहुंचे थे और S.P.R. लोग प्रियदर्शी ने मोके का मुआयना कर फॉरंसिक टीम को भी प्रक्रन की खुलासे में साक्षे कत्र करने के निर्देश दिये मामले का खुलासा करती हूँ S.P.R. लोग प्रियदर्शी ने बताया कि शराब के नशे में युवक ने बालिका को चाउमीन खिलाने के भाने ले जाकर उसके साथ दुशकरम की वारदात को अंजाम दिया और कहीं रास खुलना जाए इसको लेकर उसने बालिका की गला दबा क कर हत्या कर दी फिलाल पुलिस ने आरोपी युवक को जेल भेज दिया है वहीं 24 घंटे में मामले का खुलासा करने वाली टीम को एसपी ने इनाम देने की घोशना की है लिखनी है कि कल थाना सुर्शा छेत्र में एक सताज साथ वर्षे बच्ची का शव सुबसुब पाया गया था और पता यह चला कि वह बरातियों के साथ वहां खानावाना खा रही थी उसके बाद वह समय से अपने घर नहीं पहुंची घरवालों ने अगले दून उसकी ला खुलासा पुलिस ने बारा गहंटे में मुकादमा लिखे जाने के बाद कर लिए और इसमें जो आरूपी ग्रफार हुआ उसमें अइसने अपना आ घटना कर्म का पूरा व्रितान बिताया है और ँची को मिठाई खिलाने के बहाने वह सने उसकी बा tablespoons किया आरुपी से फूस्तास करके उसको जेल भेजा जा रहा है, ब्रामागी की जा रही है और इसमें अगरी मिधिकारवाई कराई जा रही है एसे ही लेटेस परेपाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें हमारे चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घंडेवाद